स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड सामने दो गाड़ियां आप फ्रेम में देख रहे हैं, दोनों ही सेल्टोस है। एक आपका बेस वेरिएंट है ब्लैक कलर के अंदर एंड ग्रीन कलर के अंदर आपका खड़ा है second base variant H T K variant. आज हम इन दोनों का कंपैरिजन करने वाले हैं। प्राइस डिफरेंस वगैरह की बात की जाए तो मैं पेट्रोल का एक शोरूम आपको बता दूं, बेस वेरिएंट का एक शोरूम कॉस्ट करता है एच टी वेरिएंट का ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड, जबकि second base H T K variant का पेट्रोल के अंदर एक शोरूम कॉस्ट करता है फोर्टीन लाख सेवन थाउजेंड। तो करीब डेढ़ लाख रुपए का फ़र्क दोनों गाड़ियों के अंदर आता है, दोनों वेरिएंट के अंदर आता है। अब इस प्राइस पॉइंट पर आपको क्या कुछ फ़र्क देखने को मिलते हैं, क्या कुछ फीचर आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं डेढ़ लाख रुपए में, एंड उनकी वर्थ है या नहीं है, तो यही चीज़ इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो की से स्टार्ट करते हैं भाई। ये आपकी जो है एच टी के वेरिएंट की की है, कीलेस एंट्री के साथ, रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ। उसकी की अभी भाई मिसिंग है, मिल नहीं रही है। बाकी उसकी जो आती है रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ आती है एंड फिलिप की के साथ आती है। ये आपकी कीलेस एंट्री के साथ है। तो ये तो आता है की का फ़र्क। एंड की को रखते हैं पॉकेट में। फ्रंट लुक की बात कर लेते हैं। फ्रंट से कोई ज़्यादा मेजर फ़र्क यहाँ पर नहीं है, दो जो है मेन चीज़ों का फ़र्क है, वैसे वो काफ़ी बड़ी चीज़ें मेरे को लगती हैं। हेडलैम्प्स वगैरह की बात करें तो पूरा सेटअप सेम है, सिंगल प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको देखने को मिलता है दोनों के अंदर ही। बट यहाँ पर आपको मिल जाती है LED DRL second base variant के अंदर, जबकि बेस वेरिएंट में आपको यहाँ पर हेलोजन बल्ब मिलता है। तो ये आपका फ़र्क आता है हेडलैम्प सेटअप पे। एंड फ्रंट में आपको मिलते हैं parking sensor second base variant के अंदर चार पार्किंग सेंसर आपको दिए हैं, जबकि ये इसमें आपके पार्किंग सेंसर मिसिंग है। बाकी फ्रंट प्रोफाइल में कोई फ़र्क नहीं है भाई, रेडिएटर ग्रिल हो चाहे वो सिल्वर पार्ट हो या फिर आपका प्रोजेक्टर हेडलैम्प हो, बिल्कुल आपको सेम मिलने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ ये दो मेजर फ़र्क आपको मिलते हैं, DRL and front parking sensor. And अब बात करें साइड प्रोफाइल की तो टायर साइज़ वगैरह आप देखते हैं तो सेम स्टील रिम के साथ आर सिक्सटीन के with silver colour wheel cover आपको टायर साइज़ मिलता है। दोनों ही वेरिएंट के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, wheel arch cladding, side cladding सारी चीज़ें आपको सेम मिल जाती है। बट बेस वेरिएंट में आपको जो टर्न इंडिकेटर है वो आपको मिलने वाला है फेंडर पर, जबकि सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर आपको मिल जाता है LED turn indicator ORVM पर। तो ये आपका फ़र्क आ जाता है। एंड डोर हैंडल वगैरह आपको दोनों में ही बॉडी कलर मिलते हैं। बट रिक्वेस्ट सेंसर का फ़र्क आता है सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर। इधर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है ड्राइवर साइड, एंड इधर आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता because इसमें कीलेस एंट्री नहीं आती है। बाकी दोनों के ही बी पिलर आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलते हैं एंड दोनों में ही आपको रूफ रेल नहीं मिलती है। तो बाकी साइड प्रोफाइल आपकी सेम है, सिर्फ टर्न इंडिकेटर का जो है फ़र्क आता है। एंड ये रियर से अगर आप देखते हैं तो रियर में भी आपको सेम ही सारी चीज़ें मिलती हैं, silver skid plate, reverse parking sensor, Seltos की badging, same LED tail lamp setup आपको मिल जाता है। सेंटर में किया के साथ logo, high mounted stop lamp and दोनों में ही आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है बॉडी कलर्ड। सिर्फ एक फ़र्क आता है, वो है आपका रिवर्स पार्किंग कैमरे का। बेस वेरिएंट के अंदर आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं मिलता, जबकि सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर आपको मिल जाता है reverse parking camera. And boot वगैरह में या फिर किसी भी तरीके से और कोई भी फ़र्क नहीं आता है, दोनों में ही आपको पार्सल ट्रे नहीं मिलती है, सिर्फ एक ही फ़र्क है रिवर्स पार्किंग कैमरा। तो ओवरऑल अगर बाहर की बात की जाए एक्सटीरियर की तो आपको टोटल चार फ़र्क मिलते हैं।
D R L, front parking sensor and request sensor and reverse parking camera and ये टर्न इंडिकेटर। टोटल सॉरी पाँच फ़र्क आपके एक्सटीरियर के होते हैं। एंड ये आ गया अभी हम इंटीरियर में, ये आपका बेस वेरिएंट है H T E variant. Interior आप देखते हैं पूरा सिंगल टोन इंटीरियर आपको मिलता है, ऑल पावर विंडो इधर मिल जाती हैं and O R V M electric adjustable वगैरह आपको नहीं दिए हैं, जबकि आपको एच टी के वेरिएंट में मिल जाते हैं O R V M electric adjustable. ये आपका फ़र्क आता है इधर। एंड इधर आपको स्पीकर वगैरह नहीं मिलते हैं, बेस वेरिएंट है, बट सेकंड बेस वेरिएंट में आपको इंफोटेनमेंट इनबिल्ट मिलता है, तो भाई वो फ़र्क आ जाता है। एंड सीट्स वगैरह की बात करें तो ये आपकी बिल्कुल सेम मिलती है, फैब्रिक सीट आपको मिली है दोनों में ही एंड दोनों में ही आपको मिलती है driver seat height adjustable, headrest वगैरह आपको हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं दोनों के अंदर। एंड स्टेयरिंग वगैरह की बात करें तो स्टेयरिंग जो साइज़ है, सी डिज़ाइन है, वो आपको सेम मिलता है, बट लेफ्ट में आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल मिल जाते हैं सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर। एंड ये बेस वेरिएंट में आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल मिसिंग है, क्योंकि मल्टीमीडिया ही आपका मिसिंग है, तो ये आपका फ़र्क आ जाता है। एंड राइट साइड आप देखते हैं traction control, idle start stop सारी चीज़ें सेम मिलती है, बट सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर इधर आपको मिल जाता है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, वो आपका मिसिंग है। एंड सेंटर में आपको 8 इंचेस का टच इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती है एच टी के वेरिएंट के अंदर, तो वो आपकी मिसिंग है, तो ये आपका फ़र्क हो गया। बाकी का पूरा पैटर्न यहाँ से ये आपका सेम है, मैनुअल एसी आपको मिलता है एंड एक इधर से आपको मिलता है USB port second base variant के अंदर, वो भी आपका इधर मिसिंग है। एंड ये जो कंसोल आप देख रहे हैं, जो भी ये आपका ग्रे सा टोन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सेकंड बेस वेरिएंट के अंदर ये आपको ग्लॉसी फिनिश इधर देखने को मिलेगा, तो ये आपका मिसिंग है। बाकी टू का फोल्डर, सेंटर में सॉफ्ट टच के साथ आर्मरेस्ट, मैनुअल हैंड ब्रेक वगैरह बाकी सारी चीज़ें आपको सेम मिलती है। टॉप पर आपको मैनुअल डिमिंग I R V M दोनों में मिलता है, सनग्लास होल्डर आपको दोनों में मिलता है, दोनों में आपको मिलता है सेंटर में दो रीडिंग लैंप। एंड इधर आप देखते हैं ग्लव बॉक्स वगैरह में भी कोई फ़र्क नहीं है भाई, सेम आपका आ, सिंपल आपको ग्लव बॉक्स मिलता है, कोल्ड फंक्शन वगैरह का किसी में भी कोई ऑप्शन नहीं दिया है। तो ये आपका इंटीरियर में जो है भाई, फ्रंट की बात पर करूँ तो इंफोटेनमेंट स्क्रीन आपकी होगी, पुश स्टार्ट बटन हो गया, glossy finish, USB port and O R V M electric adjustable and steering पर आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल। तो टोटल जो छः फ़र्क है ये आपके फ्रंट में आते हैं, फ्रंट सीट पर। एक बार रियर में और चलते हैं, रियर में क्या फ़र्क आता है वो और देख लेते हैं। एंड रियर की बात करें तो सनसेट वगैरह आपको दोनों वेरिएंट्स के अंदर देखने को मिल जाती है, बोतल होल्डर आपको दोनों के अंदर मिलता है, स्पीकर वगैरह आपके मिसिंग है भाई, तो वो आप इसको एक बार में काउंट कर लो या दो बार में काउंट कर लो, वो आपकी चॉइस है। इंफोटेनमेंट नहीं है, स्पीकर वगैरह तो है ही नहीं, तो ये आपका एक ही पार्ट है मेरे हिसाब से तो। बाकी सीट्स वगैरह पर कोई फ़र्क नहीं आता है, दोनों में ही फिक्स्ड आपको हेडरेस्ट मिलने वाले हैं, बेस एंड सेकंड बेस दोनों में है। एंड रियर एसी वेंट वगैरह मिल जाते हैं, दो आपको मिलते हैं टाइप सी पोर्ट फ़ोन वगैरह चार्जिंग के लिए, स्पेस वगैरह आपको मिलता है फ़ोन वगैरह रखने के लिए। तो पूरा पैटर्न आपका पूरा सेम है रियर वाली सीट का, रियर में कोई फ़र्क नहीं है, एक चीटी बराबर भी दोनों वेरिएंट्स के अंदर, तो रियर आपका टोटली सेम है।
तो यार ये आपने देखी Seltos HTE versus HTK variant, base versus second base variant, total differences मैंने आपको दिखाए। 11 डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं, 5 आपको मिलते हैं एक्सटीरियर में एंड 6 आपको मिलते हैं इंटीरियर में। एक बार फिर से अगर आपको मैं रिपीट करके बताऊं तो भाई फ्रंट पार्किंग सेंसर हो गया, डीआरएल हो गया, टर्न इंडिकेटर हो गया साइड वाला फेंडर पर, एंड कीलेस एंट्री वाला आपका रिक्वेस्ट सेंसर हो गया, रिवर्स पार्किंग कैमरा, ये आपको टोटल मिलते हैं 5 एक्सटीरियर के फ़र्क। एंड इंटीरियर में आपको जो है इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल ORVM हो जाते हैं, इंफोटेनमेंट स्क्रीन हो जाती है, मल्टीमीडिया के कंट्रोल आ जाते हैं स्टीयरिंग पर, यूएसबी पोर्ट एंड जो सेंटर में आपको मिलता है कंसोल पर ग्लॉसी टच, ये आपको टोटल 6 फ़र्क अंदर के मिलते हैं। तो आपको 11 फ़र्क टोटल मिले हैं 1.5 लाख रुपए के अंदर। भाई 1.5 लाख रुपए में मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूं तो मेरे हिसाब से तो वर्थ नहीं है भाई। मेरी जो चॉइस है मतलब बेसिक नीड की अगर चीज़ें आपको मिल जाए गाड़ी के अंदर तो वो बेस्ट है। लाइक आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग मिल जाए, ऑल पावर विंडो मिल जाए, बाकी इंफोटेनमेंट वगैरह कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, वो आप एसेसरीज़ में भी लगवा सकते हैं, इवन अपनी चॉइस का लगवा सकते हैं। तो ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। तो मैं तो पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि आप बेस वेरिएंट पर जाए। पहले तो थोड़ा फ़र्क आता था अभी भी बेस में कि भाई आपका बेस में आपको ब्लैक कलर नहीं मिलता था, अभी तो आपको बेस के अंदर ब्लैक कलर भी देखने को मिल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, डिमांडिंग कलर है ब्लैक कलर आपका बेस वेरिएंट के अंदर, तो आप ब्लैक कलर में भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि आप बेस वेरिएंट पर जाएँ, बाकी आपकी चॉइस है। अगर आपको हाई एंड फीचर लेने हैं तो भाई आप एच टी के वेरिएंट पर भी जा सकते हैं। वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट तो मैं नहीं बोलूँगा, बाकी ठीक ठाक फीचर मिलते हैं भाई 1.5 लाख रुपए में, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आपकी चॉइस है। बाकी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.